केलो दोस्तों आज हम सेखने वाले हैं कि Lexis Audio Editor से Noise Rejection कैसे करते हैं जैसे Simply आपको Lexis Audio Editor को Open कर लेना है Open करने के बाद आपको Open Section में जाना है और अपने Audio को Select कर लेना है जिस Audio में आपको Work करना है उस Audio को Select करने के बाद आपको Right Side में 3.00 का Menu दिखाए देगा वहापे क्लिक कीजिए फिर Effect में जाएए Effect में जाने के बाद आपको Slide कीजिएगा Slide करने के बाद आपको Noise Reduction का एक Option दिखाए देगा Just Simply उस पे क्लिक करना है एक Dialog Box Open होगा इसमें हमें एक Just Slide करना है और अपने Voice के According से Adject करना है और Apply कर देना है हमारे Voice का Noise Reduction कप्लीट हो गया है I hope मेरे वीडियो आपको पसंद आया होगा Please मेरे वीडियो को Like कीजिए Share कीजिए और मेरे चैनल को Subscribe कीजिए Thank You